नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल प्रकृति की ओर में आपका फिर से स्वागत है। एलोवेरा आपके लिए फ़ायदेमंद है, लेकिन जब आती है बात त्वचा की तो एलोवेरा जेल का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। सदियों से भी लोग एलोवेरा का उपयोग त्वचा पर कर रहे हैं। अगर आपको एलोवेरा जेल का उपयोग करते हैं तो कुछ स्थितियों में इसका इलाज काफ़ी हद तक आसान हो सकता है। कट या त्वचा के घाव, मुहासे, सनबर्न और सूजन, छोटे मोटे जख्म, फंगल इन्फेक्शन जैसे दाद, बाइट, बग बाइट, एक्जिमा, झुर्रियाँ आदि का प्रयोग कर सकते हैं। आइए जानते हैं एलोवेरा जेल का उपयोग कैसे करें। इस जेल को त्वचा पर लगाने के कई तरीके हैं, उसके लिए आपको इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। आप एलोवेरा सीधे जेल अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। आपको सबसे पहले चेहरे को हाइड्रेट फेस वॉश से अच्छी तरह धोना रहेगा। अब इन चेहरों को सुखा कर एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करने के बाद आप कुछ देर के बाद इसको ठंडे पानी से धो सकते हैं। आप एलोवेरा जेल को इनके पत्तियों से निकाल कर आइस क्यूब में रख सकते हैं। इसे फ्रिज में रख दें। गर्मी के मौसम में जब भी आप घर से वापस आएँ तो एलोवेरा जेल का इस आइस क्यूब निकाल कर अपने चेहरे पर मलें। इससे आपके चेहरे को शांत करेगा और एक आकर्षक प्रभाव देगा। एलोवेरा जेल टोन की तरह काम करता है। इसके लिए आपको दो भाग पानी और एक भाग एलोवेरा जेल लेना है। इसमें एक एयर टाइट बोतल में डालकर अच्छी तरीके से मिला लें और फ्रिज में रख दें। आपके लिए टोनर का उपयोग करने का सही समय हो तो एक कॉटन बॉल में कुछ स्प्रे करें और इसे अपने चेहरे पर अच्छी तरीके से लगा लें। यदि आपको किसी कीड़े ने काट लिया हो तो आपको जल्द से जल्द साबुन से के पानी से उस क्षेत्र को साफ़ करना चाहिए। फिर आप एलोवेरा जेल को उस क्षेत्र पर लगाएँ और इसे कम से कम 20 मिनट के लिए ढक सकते हैं। ज़रूरत पड़ने पर आप इसे दोहरा भी सकते हैं। दोस्तों, यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल प्रकृति की ओर को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।